हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे Chocolate Icecream, वो भी घर पर बहुत ही आसानी से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आज हम ice cream बनाएँगे बिस्किट से। ये मैंने हाइड एंड सीक का दो पैक लिया, आप कोई भी chocolate बिस्किट ले सकते हैं। देखिए ग्राम से मैंने 120 ग्राम के दो पैक लिए हैं। अब पैकेट को हम फाड़ लेंगे और सारे बिस्किट्स को एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब सारे बिस्किट्स के हम टुकड़े कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब सारे बिस्किट्स को एक ग्राइंडिंग जार में हम डाल देंगे। अब इसका फाइन पाउडर बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से हमें पाउडर बनाकर रेडी कर। अब इसमें डालेंगे हम चीनी। तो कटोरी के मेज़र से आधी कटोरी, अगर आपके पास मेजरिंग कप है तो हाफ कप। अब हम इसमें डालेंगे दूध। दूध हमें ठंडा लेना है। ये मैंने छोटा ग्लास लिया है। अगर आप कटोरी के मेज़र से लेते हैं तो एक कटोरी। अब हम इसमें डालेंगे मलाई। ये दूध के ऊपर की जो मलाई होती है वो लेनी है और ठंडी होनी चाहिए मलाई और फ्रेश होनी चाहिए। अगर मलाई नहीं लेते तो इसकी जगह पर whipp cream या अमूल की क्रीम भी ले सकते हो। अब हम इसमें डालेंगे वेनिला एसेंस। तो ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। वन टी एस पी छोटी वाली जो चम्मच होती है वो लेनी है, जस्ट फ्लेवर के लिए डालते हैं। अब इसका लिड लगा देंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। तो इसमें हमने मलाई डाली है तो हमें इसे ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, सिर्फ एक दो minute के लिए ही ग्राइंड करना है। ये देखिए कितने अच्छे से रेडी हो चुका है। कोई भी एक प्लास्टिक का कंटेनर लेंगे, जो भी हो एयर टाइट। अब इसमें ये देखिए बिस्किट का जो बैटर बनाया था उसे हम डाल देंगे। अब इसे हम प्लास्टिक से रैप कर देंगे। ये मैंने क्लिंग रैप लिया है, आप कोई भी प्लास्टिक की पन्नी या जो दूध की पन्नी होती है, कुछ भी जिससे भी जो भी आपके पास हो उससे आप इसे कवर कर दें। इससे क्या होता है कि आइस क्रिस्टल नहीं जमते और हमारी जो ice cream है बहुत ही क्रीमी बनती है। देखिए इस तरीके से टच करते हुए हम इसे कवर कर देंगे और ढक्कन से अच्छे से इसे ढक देंगे और इसे दो से तीन घंटे के लिए अभी हम थोड़ा सा फ्रीजर में रखेंगे। तो ये देखिए दो से तीन घंटे हो चुके हैं। ये देखिए पूरी हमें सेट नहीं करनी है, सेमी सेट करनी है। तो ऐसा करने से क्या होता है कि हमें दो बार जैसे ग्राइंड करते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारी जो ice cream है बहुत ही क्रीमी क्रीमी बनती है, उसमें आइस नहीं जमती। तो एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसमें सारा हम इसे डाल देंगे।
बस आप एक चीज़ का ध्यान रखना है, हमें ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है। लिड लगाकर थोड़ा सा ग्राइंड करना, बस एक दो minute के लिए। देखिए इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, बिल्कुल क्रीमी, बस इसी तरीके से रेडी करना है। अब जो बॉक्स था उसी में हम इसको दोबारा से डाल देंगे। देखिए इस तरीके से सारा हम डाल देंगे और चम्मच से अच्छे से इसे सेट कर देंगे। अब इसमें डालेंगे चोको चिप्स। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप इसकी जगह पर कोई भी चॉकलेट, डेयरी मिल्क या किटकैट उसको चॉप कर कर भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए मैंने चोको चिप्स डाल दिए। अब जो ये क्लिंग रैप था ना, पहले जो कवर करा था, उसी को हम दोबारा से इससे कवर कर देंगे साइड से टच करते हुए। देखिए इस तरीके से, इससे क्या होता है ना, आइस क्रिस्टल नहीं जमते हैं। तो बस इसका ढक्कन लगा देंगे अब अच्छे से और इसको सात से आठ घंटे के लिए फ्रीजर में रखेंगे। तो ये देखिए फ्रीजर से मैंने निकाल लिया है, ये आप नीचे देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये जम चुकी है। देखिए मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। देखिए बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है अब। अब इसकी जो पन्नी लगाई थी हमने, जो भी आप पॉलीथीन लगाओगे या जो भी आपने लगाया होगा उसको अच्छे से हटा देंगे। ये देखिए आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बिल्कुल क्रीमी बनी है और आपको आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी नहीं दिख रही होगी। बहुत ही टेस्टी बनती है ice cream. मेरे बताए हुए मेथड से आप बनाओगे तो बहुत ही अच्छी बनेगी आपकी भी। थोड़ा सा मैंने इसको पानी में डिप कर दिया था ताकि थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसे निकाल लेंगे। आप किसी से भी निकाल सकते हैं, ice cream स्कूप से या चम्मच से, जिससे भी। चलिए सर्व कर लेते हैं हम इसे एक बाउल में। देखिए इस तरीके से हम बाउल में निकाल देंगे। देख रहे हैं ना कितनी क्रीमी बनी है, आप देख सकते हैं। ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ, बिल्कुल भी आपको बर्फ़ नहीं दिख रही होगी। ये देखिए बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर है इसका। ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसको चॉकलेट सिरप से थोड़ा थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी बनी ice cream. और थोड़ा सा चोको चिप से इसको डेकोरेट कर देंगे। ये सब पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप जो भी चाहो लगा सकते हो। ये देखिए चॉकलेट स्टिक है, बस जस्ट डेकोरेशन के लिए मैंने इसको लगाया है। तो ये देखिए आप पास से देख सकते हैं कितनी क्रीमी क्रीमी बनी है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बस बहुत ही आसानी से घर पर बन जाती है, ना कोई चॉकलेट, ना ही cocoa powder, ना whipp cream. तो बच्चे हो या बड़ो, तो सबको Chocolate Icecream बहुत ही पसंद होती है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये ice cream कैसी लगी। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो रेसिपी को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि न्यू वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।